नमस्कार दुस्तो आप सभी का स्वागाद है IMC Airborne इंडिया में और आज की इस वीडियो में दुस्तो आज हम जानने वाले हैं कोलिस्टरॉल के इलाज के बारे में और साती साथ कोलिस्टरॉल होने के कारण क्या है और इसका नीवारान क्या है साती साथ जानेंगे IMC के एक बहतरीन प्रोड़क्ट के बारे में जो की इसके समाधान के लिए बहुती ज़्यादा उप्योगी है और ये जो प्रोड़क्ट है दोस्तों फूट प्रोड़क्ट क्रेटिगरी के अंतरगत आता है लेकिन हमारी इस समझ्षा में दोस्तों बहुत ही ज्यादा रामबार सिध्द होता है तो अगर आपको भी cholesterol के समस्या है या आपका भी blood pressure बढ़ता है heart संबनी तो आपको समस्या हो रही है तो ऐसे में दोस्तो आप इस product का आप इस्तिमाल कर पाएंगे और ये जो सांदार product है दोस्तो एक प्रकार का खाने का oil है जो की rice से बना हुआ है और इस product का नाम है rice brand oil और बहुत ही budget segment में I.M.C. company ने इसमें आपको जो है एक लीटर का packet के साथ ही जो है पांच लीटर का packet भी आपको उपलब दिखराया है तो दुस्तो इस product के उप्योग से पहले हम जानेंगे च्छाए ऐसे कारण जो की cholesterol के लिए जिम्मेदार होते हैं जिसमें सबसे जो पहला कारण है दुस्तो वह है दुस्तो poor diet जियां दुस्तो अगर आप जो कोई प्रकार का junk food या किसी प्रकार का ऐसा supplement खा रहे हैं जो की पूरी तरीके से आपकी diet में नहीं होना चाहिए लेकिन आप उसको लिए जा रहे हैं और उसके स्वाद के अनुसारी आप जो है उसको जो है ग्रहन कर रहे हैं तो ऐसे में दुस्तो वह आपकी लिए काफी ज्यादा unhealthy हो सकता है उससे दुस्तो आपका जो cholesterol जो level है वो बढ़ सकता है इसके साथ cholesterol के बढ़ने का जो दूसरा कारण दुस्तो वह है smoking क्योंकि smoking जो आप करते हैं तो काफी भारी मातरा में जो carbon के कण हो हमारे body में जाते हैं और तीसरा जो बढ़ा कारण दुस्तो वह है genetics कुछ लोगों की genetics से भी जो हुआ दोस्तो इसके लिए जिम्मेदार होता है कुछ लोगों की जो PD जो होती है उसकी वज़े से भी दोस्तो पहले हमारी PD में अगर कोई वक्तिया ऐसा था जिससे यह समस्या थी तो हो सकता है कि उसके आने वाली PD को भी वो जो समस्या हो सकती है तो ये भी एक जो है इसके लिए जिम्मेदार हो सकता है इसके बाद जो अगला जो कारान दोस्तों वह दोस्तों ओवेसिटी यानि कि मोटापा अगर आपका मोटापा बढ़ रहा है तो आपको मोटापे के नियंतरन के लिए सुबह जो है हर दिन जो है दोस्तों एक अच्छी healthy diet के साथ योग प्रणायाम आपको करना चाहिए और आपको प्रती दिन अपने health पर विशेस रूप से फोकस करना चाहिए और इसके बाद जो अगला जो कारान है दोस्तों वह है दोस्तों लेक ओफ exercise यहनिकि अगर आप जो किसी प्रणायाम या किसी प्रणायास या फिर सुबह उटकर कोई प्रकार के morning वह आप नहीं करते हैं तो ऐसे में दोस्तों आपको जो है यह समस्या जो है देखने को मिल सकती है आपको भी जो है कॉलिस्टराल बढ़ने की समस्या हो सकती है तो इसके लिए आप जो है अपने प्रति दिन में जो है exercise को आप इन्पलूट करें ताकि यह समस्या आप से प्रवाइब करता है और आपके लिवर जो है और साथ में नरु सिस्टम इन दोनों को भी दूस्तो यह मजबूत बनाने में आपकी मदद करता है और इसमें हर प्रकार का निउट्रिशनस एवलेबल है और किसी प्रकार का कोलेस्टॉल इसमें नहीं पाया जाता है और ये anti-inflammatory के गुणों से जो है युक्त है जिससे आपके जो सरीर में जो भी toxins जाते हैं उनको भी बाहर निकालने में आपको ये मदद करता है तो ये जो oil है दोस्तों market में भी available होता है लेकिन वो कहीं न कहीं असुद ही होता है तो आपको ये oil आपको लेना चाहिए और ये oil thank you दूस्तों जहीं दूबने मात्राओं